हम पढ़ना है चैप्टर नूंबर 12 एक्वेशन ऑफ एस्टेट लाइन इसके एक एक्सरसाइज पर चुक है नाओ वे हैब तू लर्न एक्सरसाइज 12 बी एक्सरसाइज 12 बी एक्सरसाइज 12 में हमने क्या क्या था इक्वेशन ऑ स्टेट लाइन क्यों फांड मिंकले थी कोई-दोपburgh स्टेट लैइंट निकालए स्टेषे अजने हैं पर तूप एक्सरस फौइंग अगर अगर हमें एंगल दे रखा हो तो m is equal to 10 theta यह भी slope निकालने का फॉर्मूला इसके बाद बात करते हैं कि हम equation of straight line क्या होती है equation of straight line equations of straight line equation of straight line देखते हैं सबसे पहले होती y is equal to m x plus c यहां क्या होता m जो वही होग जो slope होता slope of the line and c जो होता वो y intercept होता and second equation second equation जो होती होती y minus y1 is equal to m और x minus x1 यह उसकेस में लगाए जाते हैं जब हमारे पास एक point दिया हो plus slope हो तो slope की value हैं लगा देंगा और x and y1 दूसर point यह बोट कर देंगा और जब हमारे पास एक भी slope नहीं हो दो point दें लगा हो तो y minus के y1 और इधर m के place पर लवाते हैं y2 minus y1 upon x2 minus x1 यह m की value होती है भी पड़ी है हमने और x minus x1 यह उसकेस में equation of line लगेगा जब आपको पास slope नहीं होगा आपको दो point देंगा दो point से पास होने वाले स्टेट लाइन की equation हमें find करनी होगी तो इस case में यह formula लगेगा यहां लिखेंगे पहली चीज़ जो है कि शोप फेले लाइस स्टोप ऑफ पैरलल लाइनस लोगोगो पैरलल लाइनस की जो स्लोप होते हैं वह क्या होता है ध्यान से लेकर नाय यहां लेकिनगे एफ टू लाइनस आर पैरलल तू लाइनस आर पैरलल लाइनस इस लोप ओफ दिनाइनस अफ दिनाइनस अर एंवन एंडु एंडेन्ट थे ट्रूप नं चीज़ घांका कि M1 is equal to M2 suppose कीजिए this is coordinate axis partition plan यह x axis y axis this is line number first L1 और this is line number second L2 अगर दूनों लाइन है कैसी है parallel line नहीं पैरलल लाइन है तो इनके जो सिलोप होंगे वह एक्वल होंगे तो धियान दखना पैलल लाइन के वह सिलोप होते हैं वह दूसरे चीज क्या आती कि सिलोप और पर्पेंडी कुलर लाइन पर्पेंडी कुलर लाइन तो पर्पेंडी कुलर लाइन तो पर्पेंडी कुलर लाइन के सिलोप क्या होते हैं सब्सक्रों इस अ काटिशन प्लैन x-axis y-axis one line is there this is line 1 it is denoted by L1 and second line this this is line L2 it is both are perpendicular to each other तो यहां क्या बोलेंगे यहां बोलेंगे इस लोग of the lines of the lines are M1 and M2 M1 and M2 then तो क्या होगा तो यहां होगा M1 into M2 is equal to minus K1 ओके एक relation यह होगे क्यों है तो इस चीज में है इस exercise में है दो चीज़े एक्ष्टा पड़ी है एक तो क्या अगर दो लाइन्स हैं और दोनों लाइन्स के दोनों लाइन्स अगर पेरा ललना है तो उनका स्लोप कैसा होगा एकुल होगा और दोनों लाइन्स अगर पर्पेंडिकूल और 90 डिग्री पर दोनों स्लोप के मिल्टिप्ला यह माइन्स वन आएगा इस इट के लियर ओके चलो एक आथ कोशन करके देखते हैं इसमें रेस कर देते हैं इसमें स्टेट में देना को कौन से इसमें टू है इस नमबर फर्पेंडिकूलर नाइधर पेरलल और नौर पर्पेंडिकूलर तो इसमें क्या बोलना हम है कि यह दोनों लाइन्स पहली चीज क्या है यह पेरलल है पहली चीज हमें कैसे बता चलेगा दोनों के स्लोप निकालेंगे अगर दोनों स्लोप एक्वाल आते हैं M1 एक्वाल एक्वाल होगा इक्वाल नहीं आ रहा है M1 और M2 की मिल्टिप्लाई के आए माइनस 1 तो पर्पेंडिकूलर आएगा और दोनों में से कोई भी कंडिशन सेटिस्वाई नहीं करें तो ना इधर पहला लें नौन पर्पेंडिकूलर इटेस के लिए चलो स्लोप निकालते हैं तो फ्रॉम एक्वेशन वान ओन कंपेरि क्या से कंपेरिंगर य इस एकोल टो Mx प्लस सी होता तो M1 और C1 कर लें तो यहां एकस का कोईशन तरी है M1 तो M1 इस इकोल टो कितना हो गया 3 और C1 is equal to minus 5 okay so from equation 2 equation 2 equation 2 तो पहले हम इसकी comparing डारेक्ट नहीं कर सकते डारेक्ट करने के लिए y को coefficient 1 होना जाए इसके पास 2 है okay from equation 2 on dividing by on dividing by काई से 2 से 2 से divided करोगे तो y is equal to 4x upon 2 और प्लसका 7 upon 2 to say to time to y is equal to with not 2x plus 7 by 2 अब यहां लिखेंगे क्या comparing with comparing with y is equal to m2 x plus c2 to m2 is equal to 2 and c2 is equal to 7 by 2 it is clear m2 कितना है टू और सीटो कितना है 7 by 2 तो इसमें क्या करना है m22 c2 c7 by 2 होगे हमारे पास दोनों नाइस के स्लोग बागा m1 m2 तो चेक करते हैं number first कि m1 equal है क्या m2 के okay see m1 value of m1 3 value of m2 2 कि बोट are equal not equal okay second case check करते हैं क्या m1 m2 m2 m1 और m2 की value देखते है कितनी आथी m1 कितना 3 into 2 तो m1 into m2 is equal to 6 इसमें m1 into m2 not equal to minus 1 तो second condition भी satisfy नहीं पहली conditions क्या दी कि parallel होग है तो दोनों के slope equal होते है equal नहीं है दूसरी condition perpendicular है तो slope की multiply minus 1 आने चाहिए वो भी नहीं आए तीसरी condition क्या तो थाड़ी कंडिशन इस सेटेस्पाई तो यहां लिख देंगे क्या हांस दी गिवें लाइन टी गिवें लाइन लाइन लाइस नाइदर पेरालल और पर्पेंडिफुलर और यह आंसर है ओके कर दो कर दो